आज के इस वीडियो में हम लोग ब्रेकआउट एंड रीटेस्ट इन दो टॉपिक्स के ऊपर काफ़ी डीप डिस्कशन करेंगे विद एग्जांपल। देखिए, आज हमने पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर दो स्टॉक्स दिए थे, एलटी एंड सिप्ला। सिप्ला को ट्रेड करने के पीछे का रीजन जस्ट हमारा क्या था, रिट्रेसमेंट था वो। इसको आप फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर कन्वर्ट करेंगे तो देखिए बैक डाटा जो हम मार्क करेंगे तो प्रीवियस उसी रेंज पर प्राइस ने सपोर्ट्स लिए थे और वहां से प्राइस मेरा अप साइड की तरफ गया था। अभी सेम रेंज को हम और आगे की तरफ अगर स्ट्रेच कर देते तो मार्केट ने उसी रेंज को ब्रेकआउट करने के बाद में आज एक अच्छा मूव हम लोगों को दिखाया। मार्केट अप साइड की तरफ पलट गई थी, तब भी देखिए सिप्ला के अंदर वो मूव नहीं आया है जो बाकी के स्टॉक्स में आया है। इसको वापस हम फाइव मिनट्स में कन्वर्ट करेंगे तो देखिए एक अच्छा रीटेस्ट हमको देखा। अभी सिप्ला एंड एलटी को हम लोग आपस में कंबाइन करेंगे। इससे पहले अपने ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं। सो टर्मिनल पर लॉगिन करते हैं एंड ओके प्री लॉगिन है, परफेक्ट। सो यहाँ पर हम लोग पोजीशन ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। ऑर्डर बुक में आप देख सकते हैं एक हज़ार तीन सौ अस्सी क्वान्टिटीज़ के साथ आज का ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। एंट्रीज जो ली थी हमने इसके अंदर one zero three five point two zero पर अपनी एंट्री ली थी। एंड रिफ्रेश कर लेते हैं पेज को एक बार। परफेक्ट। स्टॉप लॉस जो लगे थे मेरे वन ज़ीरो थ्री सेवन पर मेरे स्टॉप लॉसेस थे एंड टारगेट्स वन ज़ीरो टू सिक्स पर मेरे टारगेट्स अपने सारे के सारे बुक कर लिए थे। एक परफेक्ट ट्रेड था आज का। एंड ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है ट्वेल्व थाउजेंड प्लस का हमने प्रॉफिट बुक किया था, twelve thousand six hundred and twenty seven rupees का ओवरऑल प्रॉफिट था। प्राइस को रिफ्रेश करते हैं, परफेक्ट। सो आज का ट्रेड हमारा अच्छा ट्रेड था। एंड अब चलते हैं सिप्ला और एलटी दोनों को बहुत अच्छी तरह से हम लोग पढ़ने की कोशिश करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करने की कोशिश कीजिएगा। Thanks and welcome to the studio. Start करते हैं सिप्ला से। सिप्ला का एक लेवल, एक रेंज हमने आपको मार्क करके दी थी, कुछ यहाँ पर वो लेवल था इस एक जगह पर। यहाँ पर अगर प्राइस हमारा नीचे की दिशा में ब्रेक करता है तो इसके अंदर मूवमेंट आने थे, बिकॉज ये वाला जो लेवल था अभी हमने आपको दिखाया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट था। हम फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पर देख रहे हैं तो भी, अब अगर हम इसको डेली टाइम फ्रेम पर देखते हैं, जैसे कि वन डे के टाइम फ्रेम पर जब हम जाएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको एक कैंडल दिखाई पड़ेगी, ये वाली कैंडल फोर्टीन ऑफ मार्च की कैंडल। जब फोर्टीन ऑफ मार्च की कैंडल को देखोगे, वॉल्यूम्स को देखोगे तो प्राइस क्या कर रहा था, ये जो बड़ी वाली कैंडल थी हमारी इलेवेंथ ऑफ मार्च की कैंडल के बाद में प्राइस ने अप साइड की तरफ जाने की कोशिश की थी बट वॉल्यूम्स नहीं आई थी। तो प्राइस ने क्या किया कि इस रेंज के ऊपर सपोर्ट ले लिया था। और जब मेरा price eleventh of March, because ये स्पाइक थी इलेवेंथ ऑफ मार्च की कैंडल इसलिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज यहाँ पर वॉल्यूम्स की स्पाइक आई थी, काफ़ी अच्छी स्पाइक आई थी एंड प्राइस ने अपने हाइस को ब्रेक किया था अप साइड की तरफ। और इतने बड़े मूवमेंट के बाद में प्राइस में थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट देखा जाता है आमतौर पर, वही हुआ भी। फोर्टीन ऑफ मार्च के बाद में price last full week sideways ही रहा हमारा। देखिए अप साइड के मूवमेंट नहीं हुए थे और प्राइस मेरा साइडवेज रहा। मंडे का जो अपना ट्रेडिंग सेशन था, यानी कि कल का, कल मार्केट ने क्या किया था, अपनी रेंज के अंदर आकर के क्लोजिंग दे दी थी। कौन सी रेंज? इलेवेंथ ऑफ मार्च की रेंज। अभी इलेवेंथ ऑफ मार्च की रेंज के अंदर आकर के प्राइस मेरा क्लोज हो गया। अच्छा, इसमें हम लोग ये भी तो बोल सकते हैं कि इलेवेंथ ऑफ मार्च के अंदर तो इस वाली कैंडल ने भी क्लोजिंग कर दी थी, सेवनटीन्थ के। अगर सेवनटीन्थ की मार्च सेवनटीन्थ मार्च की कैंडल ने अगर क्लोजिंग कर दी थी ट्वेंटी फ़र्स्ट को, यानी कि कल हमने इसको क्यों नहीं ट्रेड कर दिया था? बिकॉज़ सिप्ला को अगर हम कहें तो सिप्ला को हम काफ़ी दिन से वॉच कर रहे हैं, इसको ट्रेड करने के लिए देख रहे हैं। बिकॉज़ इस ये जो जिस रेंज पर और जिस लेवल पर है, ये लेवल हमारे इंपॉर्टेंट है। वापस अपने क्वेश्चन पर आते हैं। अच्छा मेन टॉपिक याद रखिएगा कि हम लोग आज के दिन जो डिस्कशन करने वाले हैं, वो है मेरा Pullback रिट्रेसमेंट या फिर एक ब्रेकआउट। प्राइस ब्रेकआउट कर देता है, उसको हमें किस तरह से देखना है एंड Pullback और रिट्रेसमेंट को किस तरह से जज करना है, कैसे एनालाइज करना है, इसको देखेंगे। और यही हमारा मेन टॉपिक है आज का। लेकिन जब हम इन दो टॉपिक्स को क्लियर करने की कोशिश करें तो और भी हमें एक दो टॉपिक, जैसे कि डेली टाइम फ्रेम पर हम जब सिप्ला को रीड करें तो यहाँ पर हमें एक चीज़ और देखनी होगी। क्वेश्चन उठेगा कि अगर सेवनटीन्थ ऑफ़ मार्च को भी सेवनटीन्थ ऑफ़ मार्च को प्राइस ने अगर क्लोज किया था तो ट्वेंटी वन को हमने क्यों ट्रेड नहीं कर दिया? अब अगर ट्वेंटी वन को भी प्राइस ने नीचे की दिशा में क्लोज कर दिया था, देखिए सेवनटीन्थ को भी प्राइस ने नीचे की दिशा में क्लोज किया और ओपनिंग अपसाइड की तरफ़ हो गए और प्राइस ने वापस नीचे की दिशा में आकर के क्लोज कर दिया। मतलब दोनों ही दिन मार्केट ने नीचे की तरफ़ क्लोजिंग कर दी थी। यहाँ पर हो क्या रहा है, अगर प्राइस मेरा गलती से क्लोज हुआ है, छोटा सा लॉजिक समझने की कोशिश कीजिएगा, प्राइस गलती से क्लोज हुआ है तो अगले दिन देखिए प्राइस ने अपसाइड की तरफ़ ओपनिंग दी। और अगर मंडे की ट्रेडिंग सेशन में फिर से अगर ये गलती से क्लोज हो गया, अब अगर इसको अपसाइड की तरफ़ जाना है तो ये निकल जाना। इसने क्या किया, <laughs> अपना प्रीवियस टू प्रीवियस डे के सेशन का भी लो ब्रेक कर दिया और वापस से प्राइस हमारा सपोर्ट पर हमको मिल गया। इसने देखिए बिल्कुल सपोर्ट पर आकर के हमें कंफर्मेशंस दी। इतनी सी चीज़ क्लियर है कि प्राइस अप साइड की तरफ नहीं जा रहा है और इसने क्या किया है, प्रीवियस टू टू थ्री डेज का ब्रेकआउट हमारा डाउन साइड की तरफ दे दिया एंड इलेवेंथ ऑफ मार्च की रेंज के अंदर आकर के प्राइस मेरा ट्रेड कर रहा है। सिंपल है, इसका व्यू हमारा क्लियर है ना कि अब अगर प्राइस स्ट्रांग है तो उसको क्या करना होगा, अप साइड की तरफ जाना होगा, अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करना होगा, अपने कैंडल्स का हाई ब्रेक करना होगा। बट प्राइस क्या कर रहा है, मेरा लोज ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच, पिछले पाँच दिन का लो प्राइस ने ब्रेक कर दिया डाउन साइड की तरफ और प्राइस मेरा इलेवेंथ ऑफ मार्च की रेंज के अंदर ट्रेड करने की कोशिश कर रहा है डाउन साइड की तरफ। इसमें कोई भी परेशानी नहीं होनी चाहिए समझने में, बिकॉज बहुत सिंपल सी चीज़ है, है ना। अब हम आते हैं सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे तो प्राइस ने देखिए क्या किया है, यहाँ से ब्रेकआउट दे दिया, इस रेंज के नीचे प्राइस मैंने निकल गया। अब देखिए क्या हुआ था कि इसके अंदर जो एक्सपेक्टेड एरियाज हमको नजर आ रहे थे, क्योंकि ये वाली एक कैंडल थी दस बजकर तीस मिनट की कैंडल है, जिसने हमारी रेंज को पूरी तरह से, क्योंकि ये रेंज थी हमारी रेंज के अंदर आकर के क्लोजिंग कर दी थी। हमने कुछ नहीं किया था, जस्ट हम वेट कर रहे थे कि दस बजकर तीस मिनट की कैंडल की रेंज के नीचे मेरा प्राइस क्या करता है। अब जब हम ये देखने की कोशिश करने लगे कि प्राइस ने रिट्रेसमेंट किस तरह से हो रहे हैं, होंगे भी या नहीं, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं है कि एलटी की तरह मेरा प्राइस सीधे नीचे निकल जाएगा। अब अगर रिट्रेसमेंट नहीं तो, तो हम एंटर करेंगे नहीं। जिस तरह से सिप्ला की आज मूवमेंट है, हमें रिट्रेसमेंट का वेट करना था। बहुत बार ऐसा होता है कि हम रिट्रेसमेंट का वेट नहीं करते, डायरेक्ट हम एंट्री ले लेते, बट वहाँ पर भी आरआर हमारा मैनेज रहता है हमेशा की तरह, हम आरआर को कभी नहीं छोड़ते। सिप्ला के अंदर भी हमको आरआर चाहिए था क्योंकि सिप्ला के जो मूवमेंट्स थे वो डायरेक्ट एंट्री वाले नहीं थे, ब्रेकआउट हुआ और सीधे हमने एंटर कर गए, नहीं, हमें इसके अंदर रिट्रेसमेंट लेना था। अच्छा, फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर मूवमेंट्स थोड़ा सा हमको बड़े लग रहे थे, हैवी लग रहे थे, इस वजह से हमने क्या किया कि थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर हम गए। अच्छा, ये जितनी भी हम एनालिसिस कर रहे हैं टिक बाय टिक हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। इसको थोड़ा सा एक बार में समझ में नहीं आता तो आप दो बार तीन बार इसको प्ले कर करके देखोगे ना तो बहुत सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। जस्ट क्या है, ये जो प्रॉफिट होता है ना बारह हज़ार, तेरह हज़ार, चौदह हज़ार, पंद्रह हज़ार, जितना भी प्रॉफिट है ये रिजल्ट होता है। रिजल्ट किस चीज़ का होता है? हमारी इस एनालिसिस का और एनालिसिस के ऊपर लिए गए रिस्क का। अब जब बात आती है रिस्क की तो यहाँ पर रिस्क मैनेजमेंट भी हमें देखना पड़ेगा। ऐसा ही नहीं है कि मन में हुआ हमने दो सौ, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार का रिस्क जितना मन में आया ले लिया। अक्सर हम ये बात बोलते हैं कि आपने पूरे साल तो बहुत अच्छी तरह से मेहनत की, रिस्क को मैनेज किया, लेकिन एक दिन बस आपका दिमाग थोड़ा सा चक्कर खा गया कि यार चलो आज लेकर के देखते हैं। कोई होता ना कि त्यौहार वगैरह आया, एकदम से एक एनर्जी अंदर से आती, हटाओ देखते हैं दस हज़ार पाँच हज़ार के लॉस होगा ना, चलो ठीक है हो जाए। तो वही आपका एक ऐसा दिन होता है कि जो पिछली आपकी की गई सारी मेहनत के ऊपर पानी फेर देता है। एग्रेशन के ऊपर तो हमेशा लगाम लगानी चाहिए, और एग्रेशन के ऊपर लगाम किस तरह से लगेगी तो उसके लिए अलग से कोई दवा नहीं आती है। हमें अपने मैनेजमेंट को हमेशा अपने साथ में रखना होगा। दो तरह के management, risk management and money management. Money management सबसे ऊपर, और मनी को मैनेज करने के बाद में आता है रिस्क मैनेजमेंट। दोनों चीज़ें क्लियर। इन्हीं दो पॉइंट्स को, रिस्क को मैनेज करना, मनी को मैनेज करना, प्रॉफिट्स को बुक करना, लॉस को बुक करना, इन्हीं के ऊपर सारी साइकोलॉजी आपकी इधर उधर इधर उधर घूमती रहती है। बहुत से लोग होते हैं साइकोलॉजी को नए नए शब्द ही आपको मिलेंगे, लेकिन अगर हम साइकोलॉजी को दो शब्दों में, दो लाइंस में अगर हम खत्म करना चाहें तो दो ही चीज़ें होंगी। अपने रिस्क को मैनेज कर लो, एक बार ट्रेड में एंटर करो तो या तो स्टॉप लॉस या टारगेट खत्म, पूरी साइकोलॉजी का चैप्टर ही यहाँ पर खत्म हो जाता है। अब इसके आगे जो भी आपको पढ़ा रहा है साइकोलॉजी, वो बस क्या कर रहा है कि नए नए शब्द आपके ऊपर इस्तेमाल हो रहे हैं, नए नए शब्द आपको सुनने को मिलेंगे, नए टर्म सुनने को मिलेंगे, बट साइकोलॉजी यहीं पर आकर के ख़त्म हो जाती है। थोड़ा सा हम स्ट्रेच कर रहे हैं बातों को, वापस से अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं। अब देखिए यहाँ पर प्राइस ने इस वाली रेंज को, हमने ग्रीन वाली रेंज को मार्क कर लिया था। यहाँ पर रिट्रेसमेंट करने के लिए जब हमारे इस कैंडल के ऊपर प्राइस आया तो देखिए इसके अंदर क्या विक आने लग गई थी, विक्स आने लग गई थी। एंड विक के बाद में देखिए प्राइस हमारा साइडवेज हुआ थोड़ी देर।
इस वाली रेंज पर। जैसे ही प्राइस ने ब्लैक वाली कैंडल के नीचे मूवमेंट दिखाया, क्लोज नहीं हुआ था, मूवमेंट ही शो करने लग गया था, तभी हमने क्या किया, इस वाली रेंज पर आकर के अपनी एंट्री थे हम उसको डिफाइन करने लग गए। एंड एंट्री आपको मालूम है कि जो हमने अपनी एंट्री ली थी आज के दिन में एक हज़ार तीन सौ पैंतीस रुपये बीस पैसे, एग्जैक्ट इसी रेंज पर हमारी एंट्री थी। और अब यहाँ समझ में आया ना कि एंट्री हमने किस तरह से ली। पुल बैक में जब वापस से प्राइस मेरी रेंज पर आया, जो इंपॉर्टेंट लेवल था हायर टाइम फ्रेम पर, ये लोअर टाइम फ्रेम के नहीं हायर टाइम फ्रेम के लेवल्स हैं, प्राइस जैसे ही उस रेंज पर आया हमने यहाँ पर अपनी एंट्रीज ली। अब लोअर टाइम फ्रेम के हम प्राइस एक्शंस देख लें, यहाँ पर जो प्राइस के हमको स्विंग नजर आए, प्राइस ने अपनी कैंडल्स में लोस कहाँ पर ब्रेक करने की कोशिश की, कहाँ से लोस ब्रेक करने लगे, इस वाले कैंडल पर। और अप साइड के जो मेरे स्विंग्स थे वहीं पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस रख दिए थे। स्टॉप लॉस एक हज़ार सैंतीस रुपये तीस पैसे के साथ मेरे स्टॉप लॉस थे। हायर टाइम फ्रेम को हमने देखिए एनालाइज किया और लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के एंट्री और स्टॉप लॉस को देखा। अब देखिए जब प्राइस मेरा नीचे की तरफ गिरने लगा तो यहाँ पर कुछ एक एक हज़ार तीस, हमने आपको बताया था ना राउंड नंबर्स होते हैं, आपके नेचुरल नंबर्स होते हैं, प्लस दूसरी चीज़ देखें तो ये मेरे सपोर्ट पॉइंट्स भी हैं। अब अगर देखिए हम फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर ही चले जाएं तो देखिए यहाँ पर हमारे कुछ सपोर्ट्स हैं इस वाली रेंज पर। हमने इन सपोर्ट्स की मदद ली थी आज का टारगेट आइडेंटिफाई करने के लिए। उम्मीद थी कि प्राइस मेरा और भी नीचे की तरफ जाएगा, बट यहाँ पर देखिए जैसे ही प्राइस नीचे गिरने लगा ना, इसके अंदर वॉल्यूम्स बढ़ने लग गए थे। और जब इस वाली कैंडल बारह बजकर पंद्रह, क्योंकि ये सेकंड हाफ स्टार्ट हो चुका था हमारा, एंड वॉल्यूम्स इंक्रीज होने लग गए थे। इसके बाद में जब आप निफ्टी को देखोगे और फार्मा सेक्टर को देखोगे तो उसके अंदर और भी आपको कंफर्मेशन मिले, बिकॉज वहाँ पर हाइज ब्रेक होने लग गए थे। तो प्राइस ने जैसे ही अप साइड के मूवमेंट यहाँ पर शो करने लगा, सपोर्ट्स फॉर्म वगैरह हो रहे थे और वॉल्यूम्स बढ़ रहे थे, हमने क्या किया, चुपचाप हम यहाँ से बाहर निकल गए। और जब हम बाहर निकले तो ये जो बड़ी सी विक बनी ना, इससे हमको लगा कि हम गलत बाहर निकल गए, क्योंकि प्राइस और भी मेरा नीचे जा सकता है। उम्मीद थी कि प्राइस मेरा नीचे जा सकता है इस तरह से, बट वो आया नहीं, अपने लूज को भी टच नहीं किया और यहीं से ये ऊपर निकल गया। स्टॉप लॉस तो फिलहाल आखिरी तक स्टॉप लॉस नहीं गया, स्टॉप लॉस हमारा सेफ रहा। हाँ, अगर हम वेट करते तो मेरे जो प्रॉफिट्स वगैरह थे वो सारे के सारे चले जाते आज के। तो एक अच्छे समय पर हम यहाँ से बाहर निकाले और उसके बाद फिर मार्केट नीचे गई भी नहीं है, थोड़ा सा दो चार पाँच पॉइंट नीचे गई, फिर वो पूरे दिन साइडवेज ही पड़ी रही है। तो कुल मिलाकर जबकि निफ्टी इतना अच्छा मूव हमको निफ्टी ने दिखाया, जैसे विप्रो देखिए हमने दिया था, अपने प्राइवेट ग्रुप पर हमने विप्रो को दिया था। अच्छा, निफ्टी को देखते हैं, निफ्टी में इंडेक्स एंड निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी का मूव देखिए, एक सपोर्ट पर आने के बाद में निफ्टी ने कितना बड़ा मूव दिखाया है, कितनी बड़ी रैली दिखाई है। बट सिप्ला के अंदर देखिए इसका इफेक्ट ज़्यादा नहीं दिखा, बिकॉज ये एक लूज मूवमेंट था। हायर टाइम फ्रेम पर भी प्राइस हमारा वीक था एंड लोअर टाइम फ्रेम पर तो हम देख ही रहे हैं। ये तो थी हमारी एनालिसिस सिप्ला के अंदर की। और अब बात करते हैं एक रिट्रेसमेंट और ब्रेकआउट की। अब अच्छा, ब्रेकआउट और रिट्रेसमेंट ये होता क्या है, इसको समझने की कोशिश करते हैं हम लोग।
देखिए, एक तो ब्रेकआउट होगा कि प्राइस ने कहीं से अपने एक सपोर्ट लगाए। हम तो ये देख रहे हैं ना कि प्राइस जब हमारा लो ब्रेक करेगा, जब प्राइस मेरा लोज ब्रेक करेगा तो हम शॉर्ट कर देंगे। अब शॉर्ट भी ऐसे, एक तो होता है एग्रेसिवली शॉर्ट कर देना और एक होता है वेट करना प्रॉपर सेगमेंट का, प्रॉपर सिस्टम का आपके पास आइडेंटिफाई होने का। जब प्राइस अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर रहा है ना तो डायरेक्ट उसके अंदर ब्रेकआउट आ जा रहे हैं बड़े बड़े, और फिर वो प्राइस रुक नहीं रहा, वो सीधे गिरता ही चला जा रहा है। ये तो हो गया ब्रेकआउट, एक low high low higher high, and उसके बाद में प्राइस ने अगेन लो लगाया और जितने भी लोज थे सारे के सारे ब्रेक कर दिए, वॉल्यूम्स आई और प्राइस नीचे गिर गया। कोई भी रिट्रेस नहीं हुआ, प्राइस हमारा रिट्रेस हो ही नहीं पाया, रिट्रेसमेंट नहीं हुआ, प्राइस के अंदर मूवमेंट नहीं आया और प्राइस मेरा सीधे गिर गया। ये आपको दिखेगा एलटी के अंदर। एलटी के अंदर भी हमने कुछ लेवल्स मार्क करके दिए थे। इसके अंदर देखिए बिल्कुल भी आपको रिट्रेसमेंट शो नहीं कर रही है मार्केट, डायरेक्ट वो गिरती ही चली जा रही है। जैसे ये तो फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम है, अगर आप इसको फिफ्टीन मिनट पर कर लोगे तो यहाँ पर तो ग्रीन कैंडल आपको देखने को ही नहीं मिलेंगे, पूरी की पूरी रेड कैंडल है इस डाउन मूव की। और अगेन जब यहाँ पे प्राइस मेरा साइडवेज हुआ तब आपको ग्रीन कैंडल देखने को मिल जाएंगे। तो एक तो ये होता है कि सीधे प्राइस ने हमारा ब्रेकआउट दिखा दिया यहाँ पर। अच्छा देखिए, हम इसको एनालिसिस कर ही क्यों रहे हैं, एक ब्रेकआउट की और एक रिट्रेसमेंट की एनालिसिस करने की जरूरत क्या है? इस वजह से हम कर रहे हैं इसको, बिकॉज जब आप एंट्री लेने आते हो ब्रेकआउट में, एक्चुअली ब्रेकआउट में होता क्या है कि आपका कभी भी रिस्क मैनेज नहीं हो पाएगा जब तक आप हाईली एक्सपीरियंस होल्डर ना हो जाओ। हाईली एक्सपीरियंस होल्डर का मतलब ये कि दो तीन चार सेकंड में ही आपको अपना रिस्क भी आइडेंटिफाई करना है, आपको उसमें अपना स्टॉप लॉस भी आइडेंटिफाई करना है, एंट्री सब कुछ आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। यहाँ पर इसीलिए बोला जाता है कि बहुत ज़्यादा आप जब एक्सपीरियंस होल्डर हो जाओ तब जाकर के डायरेक्ट एक एग्रेसिव एंट्री आपको बनानी चाहिए। विदाउट रिट्रेसमेंट अगर आपको एंट्री बनानी है तो कई केसेस में आपको उसे अवॉइड ही करना चाहिए। तो इस तरह के जो ब्रेकआउट्स होते हैं ना कि प्राइस ने सीधे ब्रेकआउट कर दिया, वो गिरने लगा, छोड़ दिए इसको, ऐसे स्टॉक को ट्रेड करना ही नहीं है जिसके अंदर रिट्रेसमेंट नहीं हो रही है, फिर वो ब्रेकआउट ही सीधे करता चला जा रहा है। थोड़ा सा अवॉइड करने की कोशिश कीजिए, समय दीजिए, मार्केट खुद ब खुद आपको सिखा देगी। इसको हम क्या बोलेंगे, ये एक तरह से मेरा ब्रेकआउट है, नेकेड ब्रेकआउट। अब एक होता है रिट्रेसमेंट, जिस तरह से सिप्ला ने दिखाया। अब जब बात आती है रिट्रेसमेंट की, तो retracement actually three type of retracement होते हैं। फर्स्ट रिट्रेसमेंट किस तरह का होगा कि प्राइस आपकी रेंज पर आया, उसने आपके सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया, लोअर लो लोअर हाइज भी फॉर्म किया और डायरेक्ट ब्रेक हो गया। अब रिट्रेसमेंट तो प्राइस हो रहा है बट आपके एक्सपेक्टेड लेवल्स पर नहीं आ रही है मार्केट, और वहां से डाउन सीधे वो गिरती चली जा रही है। कि प्राइस ने ब्रेकआउट तो दिखाया, जैसे ही प्राइस नीचे मेरा निकला इसके अंदर ब्रेकआउट आया देखिए, बट रिट्रेसमेंट बहुत छोटा सा रिट्रेसमेंट हुआ, प्राइस नीचे गिर गया। अब हमको क्या मालूम ये कहां तक रिट्रेस होगा या कहां तक नहीं होगा। ऐसा तो नहीं है कि ये जो रिट्रेसमेंट प्राइस आ रहा है और हम बिल्कुल भविष्यवाणी करके बैठे हुए हैं कि प्राइस बिल्कुल यहीं तक आएगा और यहाँ से नीचे गिर जाएगा, तो हम यहाँ से अपनी एंट्री ले लेंगे और हमें मालूम है कि प्राइस के रिट्रेसमेंट यहीं तक होंगे, इसके ऊपर नहीं जाएगा। ऐसा तो होगा नहीं ना।
हमारे पास एक एक्सपेक्टेड लेवल, एक एक्सपेक्टेड जोन, एक्सपेक्टेड प्राइस, हमारी किसी कैंडल का हाई और लो होना चाहिए। जैसे कि लास्ट वीडियो हमने अपलोड किया था उसमें हमने रिट्रेसमेंट के बारे में ही बताया था, एक्सपेक्टेड लेवल्स कौन कौन से हो सकते हैं रिट्रेसमेंट के। अगर आपको इस रिट्रेसमेंट को समझना है ना तो आप लास्ट अपलोड जो वीडियो किया है हमने होली से पहले का था, शायद वो फ्राइडे को हमने अपलोड किया था, आप उसको देखना बहुत कुछ समझ में आएगा आपको रिट्रेसमेंट को लेकर के, है ना। अब यहाँ पर तो एक तो ये रिट्रेसमेंट हो गया, जब आपके पास एक एक्सपेक्टेड लेवल है उसका हमें वेट करना है, और अगर नहीं है अवॉइड कीजिए इसको। और ये जितनी भी एनालिसिस है अपनी, ये सारी की सारी है एक आइडियल कंडीशंस की। अब आती है second second type of retracement क्या होता है कि प्राइस ने, देखिए यहाँ पर भी lower lows lower highs, lower low lower highs बन रहे हैं और प्राइस ने लो ब्रेक कर दिया। ब्रेक करने के बाद में अब प्राइस मेरा अप साइड की तरफ है और इसने बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पर हमको रिट्रेसमेंट दिखाई। रिट्रेसमेंट के जोन पर पहुंचने के बाद में हमको यहाँ पर रिजेक्शंस दिखे, बेरिश कैंडल्स के ब्रेकआउट्स दिखे, हमको हमारी एनालिसिस भी समझ में आ रही कि यहाँ पर सेक्टर्स भी लोज ब्रेक कर रहा है, हमारा स्टॉक भी लो ब्रेक कर रहा है और प्राइस रिट्रेस भी हो चुका है। और जब प्राइस मेरा रिट्रेसमेंट के लेवल पर आया तो यहाँ पर बेयरिश मूवमेंट्स भी दिखाई पड़ रहे हैं, यानी कि बेयरिश कैंडल्स के ब्रेकआउट्स भी हमको दिखाई पड़ रहे हैं। ये एक अच्छा रिट्रेसमेंट और एक आइडियल रिट्रेसमेंट माना जाता है। यहाँ पर जो भी आपका स्विंग हाई लगेगा आप वहां पर अपनी एंट्री लोगे और लोस के ब्रेकआउट के बाद में आप वहां पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, एंट्री लोगे, जिस तरह से हमने सिप्ला में किया। देखिए यहाँ पर प्राइस ने रिट्रेस करने के लिए आया, इतना बड़ा एक रिजेक्शन, अभी फाइव मिनट्स पर आप देख रहे हो, यहाँ पर देखिए इतना बड़ा रिजेक्शन एंड रिजेक्शंस के बाद में, अच्छा ये तो फाइव मिनट में, थ्री मिनट्स पर हम देख रहे थे ना, यहाँ पर देखिए रिट्रेसमेंट हुआ और प्राइस ने कैंडल्स फॉर्म की और उसके नीचे अपने ब्रेकआउट्स देने शुरू कर दिए। ये एक बेयरिश तरह का मूवमेंट होता है। जब प्राइस नीचे की तरफ निकलने लगा तो यहाँ पर अपनी एंट्री हुई, है ना, और हाई के मेरे स्टॉप लॉस को ये एंट्री और टारगेट्स जो भी आपके टारगेट होंगे, ये जो अभी एनालिसिस बताई ये थी सेकंड टाइप ऑफ रिट्रेसमेंट। अब थर्ड रिट्रेसमेंट क्या होती है? अच्छा पहले में देखिए हमने क्या देखा था, प्राइस रिट्रेस करने के लिए आया ही नहीं, वो सीधे नीचे गिर गया। सेकंड वाला जो मूवमेंट था अपना, उसमें डाउन साइड की तरफ मूवमेंट हुआ, प्राइस यहाँ पर आया, उसने एक अच्छा खासा मौका दिया आपको अपनी मैनेजमेंट का, और उसके बाद में अपनी डायरेक्शन जिधर भी उसको जाना है। ऐसा नहीं है कि रिट्रेसमेंट करने आए वो आपका हमेशा नीचे जाएगा, स्टॉप लॉस भी जा सकता है भाई, इसीलिए तुम लोग स्टॉप लॉस लगाते हैं, वरना अगर हमें मालूम है कि प्राइस नीचे चला जाएगा तो फिर हम स्टॉप लॉस ही क्यों लगाएंगे, है ना। उसके बाद में ये था सेकंड टाइप ऑफ रिट्रेसमेंट। अब थर्ड टाइप ऑफ रिट्रेसमेंट क्या होता है, ये थोड़ा सा ट्रैप करने वाला होता है। ट्रैप किस तरह से कि प्राइस नीचे आया, एक रिट्रेसमेंट दिखाया और नीचे गिरने लगा, जैसे जैसे नीचे आया नीचे आया। अच्छा बहुत से लोग ट्रेडर्स काफ़ी सारे होते हैं कि जब प्राइस नीचे गिरने लगता है ना तो वो लोग अपने प्राइस को एवरेज करते हैं, एवरेजिंग भी होती है, दूसरा क्वांटिटीज इंक्रीज करने लगते हैं। थोड़ा सा नीचे गिरा क्वांटिटी इंक्रीज कर दो, थोड़ा सा नीचे गिरा फिर से इंक्रीज कर दो, फिर से मतलब इंक्रीज करते चले जाओ, क्वांटिटीज इंक्रीज करते चले जाओ। ये काफ़ी रिस्की काम होता है, मतलब बिल्कुल भी हम ऐसा रिकमेंड नहीं करें कि आप इस तरह से करो। हाँ, इस तरह से लोग करते हैं, बेशक प्रॉफिट भी निकालते होंगे, बट थोड़ा सा रिस्की होता है ये। ऐसा हम बिल्कुल भी आपको हम रिकमेंड नहीं करें कि आप ऐसा करो। अब जब प्राइस इस तरह से मूवमेंट करने लगता है तो क्या होता है ना कि जब ऑर्डर फ्लो बहुत ज़्यादा हो जाता है तो यहाँ पर आता है सेकेंड रिट्रेसमेंट, ये वाला, और ये होती है पैनिक सिचुएशन। यहाँ पर जितनी भी सेलिंग वगैरह हुई थी या प्राइस नीचे की तरफ जा रहा है, जो यहाँ पर जिन्होंने सेल नहीं किया, इस एक पॉइंट पर सेल किया और प्राइस ऊपर गया, वो जल्दी जल्दी निकलेंगे, बाहर की तरफ निकलने की कोशिश करेंगे क्योंकि लॉस हो रहा है ना। जिन्होंने अप से सेल किया था और डाउन की तरफ क्वांटिटीज इंक्रीज हुई, उनको भी थोड़ा बहुत लॉस दिखेगा। प्राइस ने अपना स्विंग ब्रेक नहीं किया और यहाँ से सीधे अप डायरेक्शन से शो कर दिया। थर्ड टाइप ऑफ रिट्रेसमेंट, जिसमें दूसरी बार भी प्राइस हमारे उस लेवल पर पहुंचा। लेकिन होगा क्या, अगर आपका एंट्री पॉइंट सही है और आपका स्टॉप लॉस सही है, अगर सही है तो प्राइस इस एक रेंज पर पहुंचने के बाद में वापस से आपको उसके अंदर डाउन मूव, ये होता है तीसरे टाइप का रिट्रेसमेंट, जब प्राइस हमारा दो बार, दो या तीन बार आपका प्राइस एक ही लेवल पर रिट्रेसमेंट शो करता है। कोई भी एक स्टॉक हम लोग लेते हैं, जैसे विप्रो हमने दिया था, विप्रो को देखिए, विप्रो में दो तरह का रिट्रेसमेंट हुआ, मतलब प्राइस अपने सपोर्ट पर आया एंड सपोर्ट पर आने के बाद में यहां पर देखिए लो ये हुआ ना, और ये रहा अपना मूवमेंट, ये रिट्रेसमेंट और ये हुआ मूवमेंट, अगेन एक रिट्रेसमेंट और फिर प्राइस अपसाइड की तरफ चला गया। ये जो दो बार के मूवमेंट होते हैं ना, दो बार के रिट्रेसमेंट होते हैं कि प्राइस मैंने नीचे आए, यहाँ पर देखिए ग्रीन कैंडल्स फॉर्म हुई, इसने अपना हाई लगाया, हाई ये जोन, अगेन प्राइस ने हाई लगाया और फिर से आया पलट के नीचे, तो दो बार प्राइस ने यहाँ पर रिट्रेसमेंट आपको शो किया। टाइप ऑफ रिट्रेसमेंट मतलब तीन तरह के रिट्रेसमेंट हम लोगों ने देखे कि एक तो प्राइस ने ब्रेकआउट किया और वो आपके लेवल और जोन पर आया ही नहीं, वो नीचे तक आया, एक दो कैंडल रिट्रेस किया और फिर वो नीचे गिर गया। हो सकता है कि आपने उन किसी लेवल्स को अंडर एस्टिमेट किया हो या मार्क ना किया हो, वो आंखों से आपको दिखाई ना पड़ा हो, आपसे मिस हो गया वो किसी भी रीजन की वजह से, प्राइस वहां तक गया और वो गिर गया, मतलब आपके एक्सपेक्टेड लेवल तक नहीं आया। ये तो हुआ पहले लेवल का फर्स्ट टाइप ऑफ। सेकंड कि आपके लेवल तक आया प्राइस, उसने एक स्विंग डिफाइन किया, वहां पर आने के बाद में प्राइस ने आपको मैनेजमेंट करने का मौका दिया पूरी तरह से, आपने एंट्री ली और जो भी प्रॉफिट और लॉस हुआ उसको बुक किया। और थर्ड होता है हमारा प्राइस कि एक बार रिट्रेसमेंट शो किया, डाउन साइड की मूवमेंट शो की और अगेन दूसरी बार में प्राइस ने अपना मूवमेंट अप साइड की तरफ दिखाया। जो भी न्यू ट्रेडर्स हैं या जिनको भी लॉस हो रहा है उन्होंने अपने लॉसेस को बुक किया और अगेन मार्केट वहीं से नीचे गिर गई। ये होता है सेकंड टाइम, मतलब दो बार प्राइस रिट्रेस करेगा।
I hope कि आपने ज़रूर आज की वीडियो से कुछ ना कुछ आपने ग्रैब करने की कोशिश की होगी, कुछ देखा होगा, कुछ सीखने की कोशिश की होगी। ओके एंड आज का ये जो हमारा वीडियो है होली के बाद कल I think चार या पाँच दिन के बाद हम आज का ये अपना वीडियो अपलोड कर रहे हैं। सो I hope कि आपने ज़रूर उसमें से कुछ ना कुछ सीखा होगा, कुछ समझने की कोशिश की होगी। और वीडियो अगर अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एंड अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। तब तक के लिए thank you, good bye and we will meet again.